हेलो स्टूडेंट्स, और कैसे हैं आप? देखिए आज का ये जो वीडियो है इसमें लेक्चर 33 क्लास 12 से ही रिलेटेड है। और आज का जो टॉपिक है इस वीडियो में, application of derivatives, tangents and normals. तो आज मैं इस वीडियो में Tangents एंड Normals के बारे में समझाऊंगा। देखिए ज़रा, सबसे पहले X axis Y axis draw करते हैं। एक फिगर बनाता हूँ, एक कर्व बनाता हूँ, उसके बाद Tangents और नॉर्मल के बारे में हम क्या-क्या यहाँ फाइंड करेंगे उसके बारे में मैं आपको समझाऊंगा। देखिए ज़रा, सपोज करो ये एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस हो गया, एक्स एक्स डैश, और ये आपका वाई और ये वाई डैश, ये ओरिजिन हो गया। देखिए सपोज करो मैंने कोई एक कर्व लिया, ये कोई कर्व है, y is equal f of x, ये हमने एक जनरल कर्व की इक्वेशन मान ली। और यहाँ ये कोई पॉइंट है जिस पॉइंट पर कोई टेंजेंट ड्रॉ हो रहा है, ये कोई टेंजेंट इस कर्व के इस पॉइंट पर यहाँ कोई टेंजेंट मैंने ड्रॉ किया, और जहाँ ड्रॉ किया इसके कोऑर्डिनेट मैंने सपोज करो एक्स वन और वाई वन, ये कोऑर्डिनेट मान लिए। तो मैंने क्या किया अभी, X Y, x axis and Y axis, draw किए, दोनों एक्सिस ड्रॉ किए। इसमें हमने एक कर्व ड्रॉ किया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ले लिया मैंने कोई कर्व, और इस कर्व पर कोई पॉइंट लिया और जिस पर मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ किया। ठीक, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ हम इस टेंजेंट का, ये जो टेंजेंट है, ये जो टेंजेंट मैंने जो ड्रॉ किया, इस टेंजेंट का मैं स्लोप कैसे निकालता हूं इस डेरिवेटिव की हेल्प से, उसको देख लीजिए। तो कुछ नहीं करना आपको, इस टेंजेंट का जो स्लोप है, सपोज करो मैंने एम वन मान लिया, तो M one is equal D Y and D X और ये जो पी पॉइंट है एक्स वन और ये वाई वन। कहने का मेरा मतलब ये है कि ये जो आपका कर्व दे रखा है, कर्व की जो इक्वेशन होगी उसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स, और डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो ये डेरिवेटिव आएगा उस डेरिवेटिव में मैं इस पॉइंट को रख दूंगा और रखने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो इस टेंजेंट का स्लोप कहलाता है। बस इस टेंजेंट का स्लोप निकालने का ये एक एप्लीकेशन है, Applications Of Derivatives। क्लियर हो गया? जो डेरिवेटिव का यहाँ जो एप्लीकेशन है वो केवल और केवल टेंजेंट का स्लोप फाइंड करने के लिए है। क्लियर हो गया? मतलब इस एप्लीकेशन जो है, इस डेरिवेटिव जो है, इस डेरिवेटिव, डेरिवेटिव का जो एप्लीकेशन है वो केवल इस टेंजेंट का एक अलग तरीके से स्लोप निकालने का एक सिस्टम है। ठीक, तो इस बात को आप ध्यान रखें। क्लियर हो गया होगा। ये कोई कर्व है, y is equal f f, f of x कोई कर्व मान लिया, इस कर्व पर कोई मैंने पॉइंट मान लिया, इस पॉइंट पर मैंने कोई टेंजेंट ड्रॉ किया, तो इस टेंजेंट का मुझे स्लोप फाइंड करना है, तो मैं क्या करूंगा कि इस कर्व को डिफ्रेंशिएट कर दूंगा, मतलब डेरिवेटिव निकालूंगा dy and D x, और उस डेरिवेटिव में ये जो पॉइंट के कोऑर्डिनेट हैं, इस पॉइंट के जहां टच कर रहा है ये टेंजेंट और कर्व दोनों, उस पॉइंट को इसमें रख दूंगा। तो रखने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट कहलाता है, स्लोप ऑफ टेंजेंट। बस इस बात को नोट कर लें आप। तो इस कर्व का सबसे पहले जो डिफ्रेंशिएट किया जाता है और डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो पॉइंट रखा जाता है वो स्लोप ऑफ टेंजेंट होता है। ये ध्यान रखना है, ये स्लोप ऑफ टेंजेंट है, स्लोप ऑफ नॉर्मल नहीं कह सकते, ये ध्यान रखना है। सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करने के बाद और पॉइंट रखें और रखने के बाद डिफ्रेंशिएट किया, डेरिवेटिव निकाला, उसमें पॉइंट रखा और उसके बाद जो स्लोप आता है वो टेंजेंट का आता है, न कि नॉर्मल का। नॉर्मल का नहीं आता। नॉर्मल का स्लोप निकालने का फिर अलग सिस्टम है, उसको मैं बताऊंगा। पहले तो नॉर्मल समझ, समझना है, नॉर्मल क्या है, ठीक है ना। तो यहां तक ये बात क्लियर हो गई होगी। अच्छा, और इससे पहले जो हम स्लोप निकाल चुके हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी हमने स्लोप निकालना सीखा था, तो वो कैसे सीखा था? वो एक तरह से ये सीखा था, वो भी फॉर्मूले यूज हो सकते हैं इसमें, ठीक है ना। ये तो एक डेरिवेटिव का यूज था, डेरिवेटिव के यूज से हम स्लोप कैसे निकालते हैं वो मैंने समझाया आपका, ठीक है। अब मान लो वो क्या था, पहले जो हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने स्लोप निकालना सीखा है वो भी फॉर्मूले हैं। जैसे कि मान लो यही टेंजेंट एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से कोई एंगल बना रहा है थीटा, तो स्लोप की डेफिनेशन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने क्या बताई थी, वो आपका मान लो एम वन ही है, ये भी हमने एम वन, तो क्या आपका टेन थीटा, हमने ये सीखा था स्लोप निकालना। ये भी इसी का टेंजेंट का स्लोप हो गया, एम बराबर टेन थीटा बराबर आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये भी स्लोप ऑफ टेंजेंट, मतलब अगर एंगल एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा है, ये टेंजेंट जो है वो एक्स एक्सिस से कोई एंगल बना रहा है, तो उस एंगल का टेन इस टेंजेंट का स्लोप कहलाता है। तो इस टेंजेंट का स्लोप, इस टेंजेंट का स्लोप एंगल दे रखा है तो इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, और एंगल नहीं दे रखा है, मान लो कोई कर्व दे रखा है और कर्व को ये टच करते हुए जा रहा है टेंजेंट किसी पॉइंट पर, तो हम इसका डेरिवेटिव निकाल के उसमें ये पॉइंट रख देंगे तो स्लोप आ जाएगा इसी टेंजेंट का। ये दो तरीके हैं निकालने के। एक तरीका और भी था, इसका ही स्लोप, किसका, इसी टेंजेंट का स्लोप निकालने का। अगर मान लो इस पर कोई दो पॉइंट दे रखे हैं, जैसे एक पॉइंट तो ये है, एक तो पॉइंट है, एक पॉइंट और दे रखा है, सपोज करो यहाँ दे रखा है कोई पॉइंट क्यू जिसके कोऑर्डिनेट एक्स टू और वाई टू हैं, ठीक है ना। अगर इस टेंजेंट पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं तो स्लोप कैसे निकलेगा, y two minus y one upon में x two minus x one, ये भी आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट। तो तीन तरीके हैं। तो ये दो तरीके जो है ना, ये वाले तो आप हम पहले पढ़ चुके हैं, इनको तो हम पहले पढ़ चुके हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में मैंने जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की जो प्लेलिस्ट थी उसमें मैंने इन दोनों तरीकों को समझाया था। लेकिन अब हम कैलकुलस की प्लेलिस्ट की बात कर रहे हैं, कैलकुलस समझा रहे हैं, तो उस कैलकुलस, कैलकुलस का एप्लीकेशन क्या है। कैलकुलस मीन्स उसके डेरिवेटिव्स, जो डिफरेंशिएशन जो करते हैं हम, तो जो डेरिवेटिव निकलता है उसी का एक एप्लीकेशन है, और उस एप्लीकेशन से इस स्लोप को ही निकालने का एक ये नया तरीका है, वो आपका ये नया अभी मैंने बताया है, ठीक है। ये हम पहले बता चुके हैं, ये एक नया तरीका है। तो ये तीन तरीके हैं। ये आपका डेरिवेटिव के यूज से स्लोप निकल रहा है, किसका, टेंजेंट का। इसमें डेरिवेटिव का इस्तेमाल हो रहा है तो टेंजेंट का स्लोप निकल रहा है। इसमें आपका एंगल दे रखा है तो ये हम पहले पढ़ चुके हैं, तब भी ये स्लोप टेंजेंट का ही है, और आपका इस पर दो पॉइंट दे रखे हैं तो भी स्लोप ये टेंजेंट का ही है। क्लियर? तो ये टेंजेंट का स्लोप निकालने का सिस्टम। अभी हम टेंजेंट की बात कर रहे थे, ठीक है ना, टेंजेंट क्लियर हो गया। इसके बाद अब ये नॉर्मल क्या है, इसके बाद ये आप नॉर्मल समझिए, ये तो टेंजेंट क्लियर हो गया, ये टेंजेंट की बात हो रही है। उसके बाद नॉर्मल क्या होता है, तो नॉर्मल कुछ नहीं है, नॉर्मल जैसे कि ये टेंजेंट है और टेंजेंट इस पॉइंट पर टच करती हुई जा रहा है इस कर्व को, ये कोई कर्व है, ठीक है ना, ये कोई कर्व है आपका, और इस कर्व को पी पॉइंट पर टच करते हुए जो लाइन जा रही है, ओनली वन पॉइंट पर जो इंटरसेक्ट करता है किसी कर्व को, उसी को हम टेंजेंट कहते हैं। तो ये तो टेंजेंट हो गया इस पॉइंट पर। अच्छा, अब इसी पॉइंट पर इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर जो लाइन होगी, क्लियर, इस टेंजेंट पर, इस पॉइंट पर जो परपेंडिकुलर लाइन हम जो ड्रॉ करेंगे उसको हम नॉर्मल कहते हैं। क्लियर, ये नॉर्मल कहलाता है। ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। मतलब इस टेंजेंट पर और इसी पॉइंट पर जो हम पर कोई लाइन, एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दें तो इस परपेंडिकुलर लाइन का ही नाम नॉर्मल है। टेंजेंट पर जो परपेंडिकुलर है वो नॉर्मल कहलाता है। ये सिंपल डेफिनेशन, क्लियर। अच्छा, तो सबसे पहले जो टेंजेंट निकालेंगे, नॉर्मल का नहीं निकलेगा सबसे पहले, मैंने पहले ही बताया, सबसे पहले डिफरेंशिएट करेंगे तो स्लोप किसका आएगा, टेंजेंट का आएगा। या ये जो टेंजेंट यहाँ एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से जो एंगल बना रहा है तो स्लोप टेंजेंट का, ये सारे स्लोप टेंजेंट के निकालने के सिस्टम है। अब हम नॉर्मल का स्लोप कैसे निकालेंगे? नॉर्मल का स्लोप बहुत आसान निकालना, भाई हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ये बात पढ़ चुके हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हम एक बात हमने आपको बताया था, एक कॉन्सेप्ट बताया था कि जब टू लाइंस परपेंडिकुलर हैं, एम वन और ये आपका एम टू, एक ये लाइन है और एक ये लाइन है, ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं और इन दोनों के स्लोप दे रखे हैं। मान लो इसका स्लोप एम वन है, इसका स्लोप एम टू है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जब दो लाइंस परपेंडिकुलर होती हैं तो उनके स्लोप में रिलेशन था m one into m two is equal minus one. तो इस रिलेशन से हम इस नॉर्मल का स्लोप निकाल सकते हैं। भाई इसका स्लोप मान लो ये टेंजेंट का जो स्लोप है वो आपका ये आया, ये आपका ये टेंजेंट है, टेंजेंट का जो स्लोप हमने एम वन मान लिया और इसका स्लोप हमने एम टू मान लिया।
तो टेंजेंट का स्लोप तो हम इन फॉर्मूलों से निकाल लेंगे और उसके बाद फिर हम इस फॉर्मूले को लगा देंगे, इस रिलेशन को लगा देंगे। तो आपका m one into m two is equal minus one, इस फॉर्मूले से, इस रिलेशन से हम नॉर्मल का स्लोप निकाल देंगे। टेंजेंट का स्लोप यहाँ रख दीजिए, टेंजेंट का सपोज करो ये टेंजेंट का स्लोप है, यहाँ हमने इसकी वैल्यू रख दी तो यहाँ एम टू यहाँ से फाइंड हो जाएगा, ये नॉर्मल हो जाएगा। क्लियर? तो ये आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव है। कैलकुलस चल रहा है तो कैलकुलस की हेल्प से हम अब यहाँ पर टेंजेंट एंड नॉर्मल्स के स्लोप कैसे फाइंड करते हैं वो मैंने अभी आपको यहाँ समझा दिया। क्लियर? ठीक है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अच्छा, टेंजेंट और नॉर्मल के स्लोप आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़े हैं, टेंजेंट और नॉर्मल की इक्वेशन निकालना भी आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा था। अच्छा, अब वही बात फिर से रिपीट हो रही है यहाँ पर। टेंजेंट एंड नॉर्मल के स्लोप कैसे निकालेंगे, टेंजेंट एंड नॉर्मल के हम इक्वेशन कैसे निकालेंगे, किसकी हेल्प से, डेरिवेटिव, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव की हेल्प से यहाँ कैसे निकाला जाएगा। और उससे पहले हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी हमने इक्वेशन निकाला है, लेकिन हम अब डेरिवेटिव की हेल्प से टेंजेंट एंड नॉर्मल का स्लोप, टेंजेंट एंड नॉर्मल की इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे, वो सारी चीज़ें हम आपको समझाई देते हैं। देखिए आगे, तो ये बात क्लियर हो गई होगी यहाँ से। अच्छा, अब देखिए आगे, तो देखिए यहाँ आपके सामने तीन तरह के क्वेश्चंस, तीन या चार तरह के क्वेश्चंस पॉसिबल हो सकते हैं। क्या, जैसे मैं फिर से बना रहा हूँ इस फिगर को, ये कोई कर्व है और इस कर्व पर ये कोई टेंजेंट है और ये पी पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट मान लिया एक्स वन और ये वाई वन, ठीक है। और ये कर्व की equation y is equal f of x ये मान लिया, ठीक। यहाँ कोई एंगल दे रखा है, मान लो कोई थीटा, एंगल से भी निकल सकता है, एंगल नहीं दे रखा है तो आप डेरिवेटिव से निकालेंगे, ठीक है। तो ये आपका टेंजेंट हो गया और ये इस पर एक तरह से इसको ज़रा इधर लिख लो, ये इसको, ये कर्व की इक्वेशन को आप y is equal f of x मैंने यहाँ लिख दिया, और ये इस पर कोई नॉर्मल है, ये टेंजेंट की इक्वेशन, ये, ये टेंजेंट इक्वेशन नहीं, मतलब टेंजेंट है ये, इक्वेशन नहीं टेंजेंट है ये, और ये आपका नॉर्मल है, इसको हम नॉर्मल कहते हैं, इसे टेंजेंट कहते हैं। ये कर्व है कोई, ये क्या है आपका curve y equal f f, और ये कोई पॉइंट दे रखा है। तो देखो यहाँ क्वेश्चंस कितने टाइप के हो सकते हैं। पहला टाइप ये हो सकता है कि to find the slope of tangent, tangents and normals, ठीक है ना। पहला टाइप का क्वेश्चन, टाइप फर्स्ट मान सकते हैं इसको, टाइप फर्स्ट। पहला टाइप ये हो सकता है to find the slope of tangents and normal, tangent and normal. तो सबसे पहले जो स्लोप डेरिवेटिव करके निकलेगा वो टेंजेंट का निकलेगा, और फिर आपका m one into m two is equal minus one, इस रिलेशन से मैं जो स्लोप निकाल दूंगा फिर उसका नॉर्मल का निकल जाएगा। तो पहला टाइप ये कर्व की कोई गिवन में क्या होगा, ये कोई पॉइंट गिवन में होगा, इस कर्व की इक्वेशन, ये दोनों चीजें गिवन में होंगे, ये आपका गिवन में होंगे आपका, ठीक है। कर्व की इक्वेशन दे रखी होगी और ये पॉइंट दे रखा होगा, तो हम स्लोप कैसे फाइंड कर सकते हैं टेंजेंट एंड नॉर्मल का, पहला टाइप क्वेश्चंस का, ठीक है। दूसरा टाइप आपका सेकंड टाइप कह सकते हैं आपका, टाइप सेकंड। सेकंड टाइप क्या हो सकता है कि to find, to find the equation of tangent and normal, normal tangent and normal उसकी हम इक्वेशन कैसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए भाई पहले हम स्लोप निकालेंगे, पहला फर्स्ट टाइप का इस्तेमाल होगा इसमें, इस सेकंड टाइप में पहले फर्स्ट टाइप का इस्तेमाल होगा, पहले स्लोप, मान लो टेंजेंट की इक्वेशन पूछ रहा है, तो ये दोनों चीजें गिवन में होंगी ही, ये कर्व और ये पॉइंट, तो स्लोप निकल के आ जाएगा। और उसके बाद हम y minus y one is equal m x minus x one, इस फॉर्मूले को लगा देंगे। कौन सा है ये स्लोप पॉइंट फॉर्म, form of line. ये आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा है। इस फॉर्मूले को स्लोप पॉइंट फॉर्म, क्या slope point form of line, ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो स्लोप आप इस पहले टाइप से स्लोप निकाल लेंगे और उसके बाद ये पॉइंट यहाँ दे ही रखा है, पॉइंट के कोऑर्डिनेट, तो आपका equation to find the equation of tangent and normal, ये सेकंड टाइप का क्वेश्चन हो गया एक तरह से। उसके बाद आया third type, type third. Third type क्या हो सकता है, ठीक है ना। थर्ड टाइप ये हो सकता है कि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालना, to find the coordinate of point P, ठीक है ना, P x one Y one, ये कोऑर्डिनेट फाइंड करना। और ये कोऑर्डिनेट फाइंड करना कब, जब इस टेंजेंट की इक्वेशन गिवन हो, ये टेंजेंट की इक्वेशन गिवन हो, या ये टेंजेंट किसी लाइन, कोई और लाइन है उसके पैरेलल हो या परपेंडिकुलर हो, ये टेंजेंट किसी लाइन के अदर लाइन के पैरेलल हो या परपेंडिकुलर हो या इसी की इक्वेशन गिवन हो, कुछ ऐसा गिवन में दे रखा होगा, तब हम इस पॉइंट को कैसे फाइंड करेंगे। To find the coordinate of points P. Point P क्या है, इस कर्व एंड इस टेंजेंट का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट कैसे फाइंड करना है। तो ये, ये आपका तीन तरह के क्वेश्चंस, ये थ्री टाइप्स हो सकते हैं क्वेश्चंस के, जहाँ तक पॉसिबिलिटी है। तो देखो मैं अभी पहले टाइप जो है, पहला जो फर्स्ट टाइप है, इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन करता हूँ। देखिए जरा, जैसे पहला टाइप का क्वेश्चन देखिए जरा, इसमें है find the slope of the tangent and normal to the curve. एक मिनट लिख लूँ जरा। जैसे क्वेश्चन दिया हुआ है एक, find the slope, find the slopes of the tangent, of the tangent and normal to the curve. Curve है आपका X square plus three y plus y square, x square plus three y plus y square is equal five at point one one. इस टाइप से क्वेश्चन है, ठीक। क्या कह रहा है वो? फाइंड द स्लोप, स्लोप की बात कर रहा है, फाइंड द स्लोप, ये स्लोप पूछ रहा है of the tangent and normal, ठीक है ना, टू द कर्व। ये जो कोई कर्व की इक्वेशन दे रखी है और एट पॉइंट, देखिए जैसे अभी ये यही बात यहाँ आ गई, ये कोई कर्व है, मान लो ये कोई कर्व है जिसकी इक्वेशन ये दे रखी है, ठीक, और ये पॉइंट दे रखे हैं एक्स वन वाई वन, मतलब ये पॉइंट हो गया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस कर्व को डिफ्रेंशिएट कर देंगे, यही तो बताया था मैंने स्लोप निकालने के लिए, इसका डेरिवेटिव निकालना है हमें। तो क्या करना है इसको, देखिए जरा, x square plus three y plus y square is equal five, differentiate with respect to x, क्या हो जाएगा two x plus three y का क्या हो जाएगा d y and d x by chain rule, y replace हो रहा है एक्स की जगह पर, वाई है तो d y and d x, और प्लस का यहाँ पहले वाई स्क्वायर का टू वाई और फिर वाई का d y and d x और इज इक्वल जीरो, फाइव का जीरो हो गया। अब देखिए d y and d x, d y and d x common आ रहा है और टू एक्स जो है इसको इधर ले जाइए, टू एक्स को इधर ले जाए तो क्या हो जाएगा आपका, ये d y and d x common आया तो ये आपका थ्री और प्लस का two y is equal minus का टू एक्स। देखिए जरा ये टू एक्स इधर गया माइनस का हो गया, ये कॉमन आ गया यहाँ से, तो यहाँ हो गया ये आपका d y and d x is equal minus का टू एक्स अपॉन में थ्री प्लस टू वाई, ये आ गया। अब ये डेरिवेटिव आ गया। अच्छा, अब ये डेरिवेटिव से काम नहीं चलेगा, डेरिवेटिव में पॉइंट को रख करके जो वैल्यू निकलती है उसको हम स्लोप कहते हैं। यही तो डेफिनेशन मैंने बताया स्लोप का, ठीक है। यहां पर जो डेफिनेशन है स्लोप का वो क्या है, डेरिवेटिव जो निकल के आ रहा है उसमें इस पॉइंट को रखने के बाद जो रिजल्ट निकल रहा है वो स्लोप ऑफ टेंजेंट कहलाता है। वो क्या कहलाता है, slope of tangent. Slope of tangent निकलता है वो, न कि नॉर्मल, नॉर्मल नहीं है, स्लोप ऑफ टेंजेंट। सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करा हमने, सबसे पहले हम इसको ये फंक्शन कोई दे रखा था, ये कर्व की इक्वेशन थी, इसको हमने डिफ्रेंशिएट किया। डिफ्रेंशिएट करने के बाद में ये जो रिजल्ट आ रहा है और इसमें अब मैं इस पॉइंट को रख दूंगा, कौन सा, d y and d x. Point क्या है हमारा, ये वन वन, ऐसे ऐसे डिनोट करना है यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये पहली वैल्यू, ये किसकी वैल्यू पहली एक्स की, और ये दूसरी वाई की वैल्यू रहती है। तो बस ये जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ एक्स की वैल्यू, जहाँ इसमें वाई है वाई की वैल्यू, ये रखना है बस में। तो इसमें ये कर्व, ये जो डिफ्रेंशिएट करके जो आया, इस, इस रिलेशन को यहाँ रख दो, इसमें वैल्यू रख दो बस। तो वो माइनस ये टू इंटू वन अपॉन में three plus two into one, आपका माइनस का टू अपॉन में फाइव, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया, स्लोप ऑफ टेंजेंट। टेंजेंट मान लो ये एम वन मान लिया हमने, बराबर आपका माइनस टू अपॉन में five, this is final answer. तो ये स्लोप किसका, टेंजेंट का आ गया। अब मुझे स्लोप निकालना है नॉर्मल का, तो नॉर्मल का स्लोप निकालना है तो वो M one into M two is equal to minus one, उस रिलेशन को लगा दो। क्यों? क्योंकि यहाँ नॉर्मल क्या होता है, ये परपेंडिकुलर होता है इस पर, तो यहाँ इस रिलेशन को लगाने से वो आ जाएगा आपका। ये आपका यहाँ इसको मिटा देता हूँ ये। अब उसके बाद now slope of normal, normal का क्या हो जाएगा, ये स्लोप एम वन हमने टेंजेंट का मान लिया, तो लेट नॉर्मल, नॉर्मल का हमने क्या मान लिया, एम टू मान लिया, सपोज करो नॉर्मल का स्लोप एम टू, तो फिर क्या रिलेशन लगा देंगे हम, M one into M two is equal minus one, इस रिलेशन को लगा दो। तो एम वन हमारा ये वैल्यू है माइनस टू अपॉन में five into M two is equal minus one, minus से माइनस कैंसिल, तो एम टू इज इक्वल आपका फाइव अपॉन में टू, पलट जाएगा, टू अपॉन फाइव वन करो, ये फाइव अपॉन में टू हो जाएगा। तो ये आपका स्लोप ऑफ नॉर्मल। ऐसे क्वेश्चंस को करना है, क्लियर। ये answer, this is final answer, slope of normal, और ये आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट, ठीक है। ऐसे ये निकालने हैं स्लोप। डेरिवेटिव कुछ नहीं करना, हमें कर्व की इक्वेशन दे रखी होगी, उस कोई कर्व है जो कर्व, जैसे ये मैंने फिगर बनाया है, फिगर से समझा, कोई कर्व दे रखा होगा, उस कर्व की इक्वेशन दे रखी होगी, जैसे ये है आपका, और उसी पर कोई टेंजेंट होगा जो टच कर रहा होगा, उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे रखे होंगे। दो चीज़ें दे रखी होंगी, कर्व की इक्वेशन एंड पॉइंट, दो चीज़ें दे रखी हो, बस कुछ नहीं, उस कर्व को डिफ्रेंशिएट कर दो, डेरिवेटिव निकाल लो, उस डेरिवेटिव में उस पॉइंट को रख दो, वो स्लोप ऑफ टेंजेंट आ जाता है, ठीक है। और उसके बाद फिर नॉर्मल का स्लोप निकालना है तो हम M one into M two is equal minus one relation से एम टू मतलब आपका स्लोप ऑफ नॉर्मल निकाल देते हैं। लेकिन सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करके जो पॉइंट रखते हैं वो टेंजेंट का स्लोप आता है, ये नोट करना है, ठीक है। आगे जैसे और एक क्वेश्चन लेते हैं हम, तो ये मैंने एक टाइप आपको समझा दिया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे एक और ले लो छोटा सा ही पहले। Find the slope of the tangent and normal to the following curve at the indicated point. जैसे ये y is equal, देखिए फिर से ये कोई कर्व है, ठीक, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये ड्रॉ, ये ओरिजिन, ये एक्स, एक्स डैश, ये वाई डैश, ये वाई, ये कोई कर्व है, मान लो ये कोई कर्व है जिसकी equation y is equal, y is equal X cube minus x, x cube minus x, ठीक है। और इस पर कोई ये टेंजेंट ड्रॉ हो रहा है, इसी पर ये कोई, ये कोई टेंजेंट जा रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। ये कोई टेंजेंट जिसके कॉल, ये कोई पी पॉइंट है मान लो, ठीक है, ये कोई टेंजेंट है और इसका एक ही कोऑर्डिनेट दे रखा है, ठीक है, आपका x बराबर टू, ये कोई पॉइंट यहाँ x, इसका x coordinate दे रखा है, मतलब x is equal to. इस पॉइंट का भी जो एब्सिसा जो है ये इस ये पॉइंट दे रखा है P, आप ऐसे इसको मान लीजिए P, ठीक है ना। ये कोई पॉइंट है जिसका एब्सिसा जो है वो दे रखा है, मेंशन कर रखा है। तो find the tangent, find the slope of tangent, ठीक है ना, ये कह रहा है। और आपका नॉर्मल क्या हो जाएगा, इसका ये टेंजेंट है तो आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये तो आपका स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालना है हमें। क्या निकालना है हमें, स्लोप ऑफ, सबसे पहले तो वही निकालना है स्लोप ऑफ टेंजेंट। हमने मान लिया सपोज करो एम वन, और ये आपका इस पर परपेंडिकुलर होता है, ये आपका स्लोप ऑफ नॉर्मल भी निकालना है हमें, ये एम टू मान लिया हमने, ठीक है। दोनों चीज़ें निकालनी है, क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने, ठीक है, दोनों ही निकालना है। तो कर्व हमें क्या दे रखा है, इसका सॉल्यूशन फिर से y is equal x cube minus x, ये दे रखा है। Differentiate with respect to x, क्या हो जाएगा, d y and d x, बहुत simple, three x square, x का minus one, x minus x का माइनस वन हो जाएगा, ये आ गया। Now slope of tangent, slope of tangent मतलब एम वन, वो क्या होता है, ये जो डेरिवेटिव है, ये जो डेरिवेटिव है इसमें, ये डेरिवेटिव का जो रिजल्ट है इसमें पॉइंट्स रखना। पॉइंट्स यहाँ क्या दे रखा है, ये p x is equal to two ये दे रखा है क्या, तो d y and d x, ठीक है ना, x is equal to ये पॉइंट रखना है, तो ये एक्सप्रेशन है, इसमें पॉइंट रख दो, तो थ्री x की जगह पर टू रख दो बस, तो इंटू टू का स्क्वायर माइनस वन आपका ये हो जाएगा three into four minus one, मतलब आपका ट्वेल्व माइनस वन मतलब आपका इलेवन। ठीक, तो ये आपका आंसर हो गया, इलेवन हो गया आपका आंसर, इलेवन आपका आंसर आ गया। तो मतलब slope of tangent M one is equal eleven, this is final. अब हमें स्लोप ऑफ टेंजेंट और नॉर्मल का भी निकालना है, तो नॉर्मल के लिए हम क्या करेंगे, इसी में M one into M two is equal minus one, ये रिलेशन लगा देंगे। तो एम वन हमारा निकल के आया इलेवन, एम वन की जगह पर मैं क्या रख दूंगा eleven into M two, M two हमने स्लोप ऑफ नॉर्मल मान लिया, एम टू मान लिया, इज इक्वल माइनस वन, तो M two is equal minus one upon में इलेवन। ठीक है, ये आ गया। This is slope of normal. ठीक है, ये आंसर होगा। तो ये इस टाइप से क्वेश्चंस को करना है। तो एक पहला टाइप मैंने आ-, आज मेंशन कर दिया कि कर्व, कोई कर्व दे रखा है, कर्व पर कोई पॉइंट दे रखा है, पॉइंट वो पॉइंट जहां उसको, उसको टेंजेंट टच करता है, उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं। पॉइंट मतलब पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, उसमें एक्स की वैल्यू ही दे रखी होगी, कभी-कभी, कभी-कभी वाई की हो, कभी एक्स हो, कभी दोनों हो, मतलब पॉइंट्स दे रखा है और कर्व की इक्वेशन दे रखी है। तो हम स्लोप कैसे निकालते हैं टेंजेंट का, वो आपको समझ में आ गया। तो सबसे पहले उसको डिफ्रेंशिएट करके जो रिजल्ट निकलता है उस पॉइंट को रखने के बाद डेरिवेटिव में वो टेंजेंट का स्लोप कहलाता है। और M one into M two is equal minus one इस रिलेशन से हम फिर स्लोप ऑफ नॉर्मल निकाल देते हैं। क्यों? क्योंकि नॉर्मल जो है ये इस पर टेंजेंट पर ये क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये आपका टेंजेंट है और ये आपका ये नॉर्मल है। तो जो टेंजेंट पर और इसी पॉइंट पर, पी पॉइंट पर ही जो परपेंडिकुलर होता है उसको हम नॉर्मल कहते हैं। इस कंडीशन से ये निकल के आ जाता है। क्लियर हो गया? तो slope of normal, slope of tangent वो निकालना हमने आपको बता दिया पहले टाइप का क्वेश्चंस जो इस टाइप के रहते हैं जनरली, और वो डेरिवेटिव की हेल्प से। ठीक है, क्लियर। अब जो सेकंड टाइप के जो क्वेश्चंस होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, वो क्या होगा कि टेंजेंट एंड नॉर्मल का स्लोप निकालना सीखा अभी हमने, उसमें सेकंड टाइप के क्वेश्चंस में टेंजेंट एंड नॉर्मल की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, तो उसमें slope in slope point form वाला फार्मूला उसमें लगा देते हैं, तो उसमें टेंजेंट एंड नॉर्मल की उसमें इक्वेशन आ जाएगी। इसी फार्मूले, ये स्लोप तो इसी फार्मूले से वहाँ भी निकलेगा, और बस ये पॉइंट स्लोप पहले तो स्लोप निकलेगा, यहाँ तक तो क्वेश्चन यही रहेगा पहला टाइप ही, ठीक है ना। पहले स्लोप निकाल लेंगे और फिर उसके बाद इस फॉर्मूले को लगा देंगे आपका कौन सा, y minus y one is equal m x minus x one, slope point form of line, ठीक है ना। तो अगर हमें टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी है तो यहाँ टेंजेंट वाला स्लोप लगाना होगा, और हमें नॉर्मल की इक्वेशन निकालनी है इसी फॉर्मूले से, तो यहाँ स्लोप जो है वो नॉर्मल वाला लगाना होगा। बस इसी फॉर्मूले में पॉइंट यही रखने हैं दोनों जगह, पॉइंट तो एक ही है ना, ठीक है, बस यहाँ स्लोप बदलना होगा। अगर हमें टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी है तो स्लोप टेंजेंट का यहाँ यूज करना है, और नॉर्मल की इक्वेशन निकालनी है, नॉर्मल की इक्वेशन तो नॉर्मल का स्लोप यूज करना है, टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी है तो टेंजेंट का स्लोप यूज करना है। और कौन सा फॉर्म है ये, slope inter slope point form of line, ठीक है। क्या है ये आपका, slope point form of line, slope point form of line है, इससे ये सब फॉर्मूले बन जाते। इसी फॉर्मूले, ये आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा था, इसी फॉर्मूले से टेंजेंट की इक्वेशन, इसी फॉर्मूले से नॉर्मल की इक्वेशन निकल जाती है। ये क्वेश्चंस में अब इससे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में हम कराएँगे, ठीक है। और उसके बाद थर्ड टाइप जो है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालना, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट निकालना और ये इक्वेशन निकालना नेक्स्ट वीडियो में हम आपको समझाएँगे। तो आज के लिए बस इतना ही, और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए, और हर वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, तभी आप उसमें कुछ समझ पाएँगे। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू.